सोनीपत की कुल्ली थाना शेतर से इस वक्त की बड़ी खबर सोनीपत की दहिया कलॉनी में कथा बनाने वाली फैक्ट्री में बॉयलर ब्लास्ट जबरदस धमाके के चलते कई मकान हुए शर्टी ग्रस्त मल्बे से दो मजदूरों के शब हुए बरामत कई और लोगों के मौत की जिताई जा रही आशंका करीब 25 से जादा लोग हाथसे में हुए है गायल गायलों को तुरंट अस्पताल में कराया गया भरती रेस्क्यू आपरेशन में जुटे दमकल विभाग के करमचारी नवश्कार पंजाब के सरी देख रहे हैं सुभी दरस्कार स्वागत है आपके सानी मलिक इस वक्त की बड़ी खबर सोनीपत से वो आ रही है सोनीपत के कुली थाना अख्षेतर के अलगत आने वाली दहिया कालोनी में एक फैक्टरी है जिसमें वाइलर है वो फटा है देरात और जिसके चलते फैक्टरी में भेंकर आग लगी और पूरा का पूरा जो मलबा है वो है वो स्तिकरस्त है वो हो गया अभी यह बताया जा रहा है कि फैक्टरी में काम करने वाले लगबग दस से बारा मजदूर है वो इस फैक्टरी में घायल हुए है इस हाथसे में घायल है वो है प्रजीन कृष्पनें में और नहीं से कंपनी का रात में बोलर भटते है के इगाराओ पर यह सारे मकान तूट गे इस लाइन में दुरार आगे अंदर से सारे कमरे तूट गें 35-40 हादमी एडमिट होस्पिटलाइज हैं ना कोई रेस्कुटी मार यह ना कुछ को मदता रही है अभी भी पुलिस वाले आ रहे पुलिस खोलने के बाद पुलिस को फोन करने के बाद कम से कम डेड़ दो गंटे के बाद आया है उन्हों कोई कारवाई नहीं करिये हैं हाँ हाम अपनी नहीं जिगाडियों से उनको फिटर में अडमिट को वाक आए कितने लोग हैल बताए जा रहे हैं कितने लोगों की मोत हैं पैतिस चालिस तो हम कुछ छोड़काए हैं एक कमपनी के अंदर पता नहीं कितने जिंदा हैं ये नहीं पता और तीन आदमी तो जो जिसके पूरे शरीर पाग लग रही थी वे हमने खुद अपनी आखों से जैसे कुछ है नहीं पता देखिए आपको तस्वीरे हैं वो दिखा दूँ यहाँ पर जो संसनी है वो फैली है क्योंकि फैक्टरी में बॉयलर फटने से धमाका हुआ और धमाके बाद इस पूरी फैक्टरी का जो बिल्डिंग थी वो जड़ ज़रा कर नीचे गिरी और इस हालात आप देख कर अंधाजा लगा सकते हो कि यहाथषा कितना भैंकर होगा वही इस में जानुरों की मोत की भी सुचना है वो आ रही है यह बताया जा रहा कि इस कंपनी के आस्पा जीतने भी बंदा रहते थे उन्वऽ भी मल्वय में हैं वो दूबे है और हाथसा इतना भेंकर था कि अभी भी यहाँ पर rescue operation है वो जारी है और लगातार तस्वीरे हैं वो इस बात की गवाँ हैं कि यहाँ पर अभी भी जो rescue operation है वो जारी है जिला परशाशन पर मदद ना करने के गंभीर आरोप हैं वो यहाँ के इस्तानिय निवासी है वो लगाते हुए करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद